ग्राम पंचायत बरझाई ग्राम कोठड़ा में 18 सितंबर की सुबह 8 बजे पुलिस कंट्रोल रूम को एक सूचना मिली, एक व्यक्ति मृत अवस्था में ग्राम कोठड़ा में पड़ा है। सूचना पर बागली थाना प्रभारी सुनीता कटारा स्टाफ के साथ घटनास्थल पर पहुंची। घटनास्थल पर मृतक अवस्था में एक व्यक्ति पड़ा, जिसका पता करते मृतक का भाई नवल सिंह पिता बने सिंह कोरकू निवासी गोथड़ा ने बताया कि मृतक अवस्था में हरि सिंह पिता बने सिंह कोरकू उम्र 35 साल निवासी कोथड़ा का होना पाया गया, जिसकी मृतक बॉडी को सीएचसी बागली पीएम हेतु भिजवाया गया तथा थाना प्रभारी सुनीता कटारा के द्वारा मर्ग कायम कर जांच में लिया गया। जांच के दौरान मृतक हरि सिंह के शरीर पर चोटों के निशान पाए गए। एसडीओपी राकेश व्यास एफएसएल प्रभारी श्री भाटी द्वारा घटनास्थल का निरीक्षण किया। मृतक हरि सिंह की पत्नी नर्मदा बाई वह मृतक के भाई भजन सिंह व नवल सिंह से पूछताछ करते पाया कि रात को संजय रामकरण मेरे घर से हरि सिंह को लेकर गए थे। हरि सिंह संजय रामकरण तीनों शिवकरण पिता मंगल सिंह की मोटरसाइकिल मांगकर गांव लाल बावड़ी गोथड़ा रास्ते पर शराब पीने के लिए गए, तब से मेरा पति घर पर नहीं आया। जांच में पाया थाना बागली पर अपराध क्रमांक 526 2021 धारा 302, 201, 34 भादवी का पंजीकृत कर विवेचना में लिया गया। आरोपी संजय पिता विक्रम निवासी कोठला वह रामकरण पिता मंगल सिंह कोरकू निवासी कोथड़ा को लाकर पूछताछ की गई। आरोपी ने मृतक हरिसिंह को लकड़ी के खोटे से चोट पहुंचाकर हत्या की और साक्ष्य छुपाना स्वीकार किया। आरोपी संजय पिता विक्रम और निवासी कोठला व रामकरण पिता मंगल सिंह कोर को निवासी कोठड़ा को गिरफ्तार किया। आज दिनांक उन्नीस नौ दो हज़ार इक्कीस को माननीय न्यायालय में पेश किया जा रहा है। थाना प्रभारी बागली सुनीता कटारे की पूरी टीम में बी एस भिलाला, अहमद कुरैशी, देवी सिंह नीनामा, प्रधान आरक्षक रोहित पारस, धर्मेंद्र सिंह, मुकेश रावत, आशीष मकवाना की विशेष भूमिका रही। देवास से राजेंद्र योगी की रिपोर्ट।
लास्ट सीन में उसको तो हुई थी संजय और दूसरा कौन है?
रामकरण।
संजय रामकरण इसको शराब पीने के लिए साथ में लेके गए थे रात को दस बजे। इन दोनों को तलाश करते, पूछताछ करते कि मालूम हुआ कि ये तीनों दोस्त थे आपस में, लेकिन पार्टी के दौरान शराब पीने के में कुछ इनका।